नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज सैंतालीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है। काफ़ी दिन से इन्होंने नौकरी किया, फिर ये व्यापार में स्विच हुए और अभी कुछ ठीक नहीं चल रहा है। कंस्ट्रक्शन वगैरह का काम था और पिछले कुछ तीन वर्षों से कुछ खास प्रॉफिट जीवन पर हो नहीं पाया है। तो ये जानना चाहते हैं कि इनका आगे का जीवन कैसा रहेगा, अच्छा रहेगा कि ख़राब रहेगा, और अब जो इनको प्रॉफिट नहीं हो रहा है तो इनके लिए क्या करना उचित रहेगा। और ये जानना चाहते हैं कि आपके इनके जीवन में आगे क्या सफलता दिख रही है, क्या दिक्कतें दिख रही हैं। काफ़ी हार्ड वर्क करने के बाद भी जब सफलता जीवन पर ना मिले तो जातक हताश और निराश हो जाते हैं। तो वही कुछ समस्या से ये गुजर रहे हैं, तो आप बिल्कुल चिंता ना करें। आपके क्वेश्चंस को हमने सुन लिया है, समझ लिया है, अब बताने का कोशिश करूंगा। तो अगर मैं पॉजिटिव चीज़ की बात कर लूँ तो पॉजिटिविटी है, डेफिनेटली है। अगर आप नौकरी में रहते ना तो आप ज़्यादा अच्छा राइज कर रहे होते। तो हम ये चुनाव अपने जीवन में कैसे करें कि हमें नौकरी करना चाहिए या व्यापार, ये चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है और ये चुनाव करना भी बहुत ज़रूरी है कि आप नौकरी करो या व्यापार, क्योंकि ये चुनाव बहुत कम लोग कर पाते हैं और जो लोग बारीकी पूर्वक करते हैं वही जीवन में सफलता व तरक्की को प्राप्त कर पाते हैं। तो आइए देखते हैं और समझते हैं कि इनके हाथ पर ऐसी क्या पॉजिटिविटी थी जो ये नौकरी करेंगे तो इनको बेनिफिट मिलेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले जो ये बुद्ध रेखा इनके हाथ पर सार्थक थी नहीं, तो जब किसी व्यक्ति के हाथ पर बुद्ध रेखा सार्थक ना हो तो ऐसे व्यक्ति व्यापार में अपने इन्वॉल्वमेंट को नहीं दिखा सकते। तो व्यापार में सफलता के लिए, व्यापार में तरक्की के लिए बुद्ध रेखा का हाथ पर होना बहुत जरूरी है। तो अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ पर बुद्ध रेखा ना हो तो अपने संलिप्तता को, अपने इन्वॉल्वमेंट को और अपने धन को खास करके व्यापार में आप ना लगाएं। तो सबसे पहला निर्णय तो आपका यही था। अब जो आपकी सैंतालीस वर्ष की आयु है, ये करो और मरो वाली स्थिति में है कि अब अब नौकरी कहाँ मिलनी है आपको, अब नौकरी कहाँ मिल पाएगी आपको। अब तो आपको व्यापार में ही अपने आप को आगे बढ़ाना पड़ेगा और व्यापार में सफलता को प्राप्त करना पड़ेगा। तो अब इस पॉइंट ऑफ व्यू से सोचेंगे और देखेंगे। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से सोचने से पहले ये जानना जरूरी है कि हम जो व्यापार कर रहे हैं ये हमारे लिए ठीक है कि नहीं। तो देखिए, इनका कंस्ट्रक्शन लाइन का काम है और अब जो मैं इनके हाथ पर देख रहा हूं ये बुद्ध रेखा बन रही है। इसका अर्थ है कि आपके व्यापार में कोई सार्थकता आनी है, कोई पॉजिटिविटी आनी है। चूंकि आपका दोनों मंगल बढ़िया है तो ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में कंस्ट्रक्शन लाइन में, जमीन से जुड़ा हुआ, प्रॉपर्टी से जुड़े हुए कार्य में सफलता को प्राप्त जरूर कर लेते हैं।
तो काम तो आपने सही चुना है, लेकिन व्यापारिक रेखा ना होने की वजह से थोड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ा है। तो कुछ नहीं, इसका रेमेडी आपको ज़रूर मिल जाएगा और इसके रेमेडी करने के बाद आप ज़्यादा रिलैक्स्ड और ज़्यादा अस्थिरता महसूस करेंगे अपने कार्य में और जो धन की आप उम्मीद कर रहे हैं, अब अगर आप उम्मीद करोड़ और अरब की कर रहे हैं उसकी गारंटी तो हम नहीं लेंगे, लेकिन हाँ आपके नुकसान नहीं होंगे और आप फ़ायदे में रहेंगे, इस बात की हम ज़रूर से एक कोशिश अपने तरफ से कर सकते हैं आपके लिए। चलिए ये तो हो गई बात। अब अगर हम आगे विचार कर लें और क्या क्या चीज़ें आपके हाथ पर उस चीज़ को थोड़ा समझ लेते हैं पॉजिटिविटी में। शुरुआती दौर से बड़ी अच्छी भाग्य रेखा रही थी और 36 वर्ष के बाद भी ठीक ही थी, ऐसा कोई गड़बड़ नहीं था, लेकिन हाँ थोड़ी सी कम स्ट्रांग थी। 36 वर्ष के बाद कोई खास ग्रोथ आपने नहीं महसूस किया होगा, बस चल रहा है ज़िंदगी, पैसे आ रहे, खर्च हो रहे, इस प्रकार की स्थिति बनी होगी। मिस्टीरियस क्रॉस भी कोई सार्थकता के साथ बन नहीं पाया और ये भाग्य रेखा भी कम स्ट्रांग होने की वजह से ये जितना ज़्यादा फल मिलना चाहिए भाग्य रेखा का वो मिल नहीं पा रहा है। तो खैर इसका भी उपाय होता है, क्योंकि भाग्य रेखा जब आ, आपके हाथ पर हो तो कुछ सार्थक उपाय करने के बाद अपने जन्म कुंडली को देखते हुए, महादशा, अंतर्दशा, योग कारक और मारक ग्रहों को देखते हुए हम रेमेडी कर सकते हैं, जिससे आप ज़्यादा एनर्जेटिक और ज़्यादा में अच्छा महसूस करेंगे। आगे भी ये भाग्य रेखा जीवन के अंतिम समय तक है, क्या बात है। ये वाली सूर्य रेखा भी बड़ी अच्छी दिख रही है मुझे, बहुत बेहतरीन है। तो सूर्य रेखा अगर हाथ पर हो तो ये और अच्छी बात है और, और ज़बरदस्त बात है। तो ये सूर्य रेखा बड़ी अच्छी है। इसके बाद अगर मैं देखूँ तो यहाँ पर एक ट्रायंगल बना है, लेकिन इस सूर्य रेखा का अगर मैं एक्टिवेशन देखूँ ना तो ये लगभग 40 वर्ष के बाद का ही एक्टिवेशन था। तो यहाँ पर से ये भी एक मेन कारण था, मेन रीज़न था कि आपके जीवन में सफलता प्राप्त नहीं हो पाई जिस हिसाब से होनी चाहिए। तो खैर अब तो हम आगे का जीवन देखेंगे, आगे के जीवन के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि आपके सैंतालीसवें वर्ष के बाद की आयु होगी। तो अभी आपके जीवन रेखा से आगे की लाइफ को हम कवर करना चाहेंगे। तो ये माइंड रेखा, ये लाइफ लाइन हाईली इंडिपेंडेंट है, कुछ प्रगति की रेखा है, इनिशियल स्टेज से ही है, तो जीवन में प्रगति व तरक्की होती है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो एक बहुत ज़बरदस्त प्रगति की रेखा ये लगभग आपके तेईस वर्ष के आसपास है, चौबीस में एक दिक्कत है, छब्बीस में तरक्की है, अट्ठाईस में तरक्की है। ये एक परिवर्तन था जीवन रेखा का। ये बनावट मैंने अपने वीडियोस में काफ़ी बार बताया है कि ये जीवन रेखा की बनावट आपको पॉजिटिव इम्पैक्ट दिखाती है। ये एक परिवर्तन बत्तीसवें वर्ष की आयु के आसपास था, आप नोटिस कर लेना। तैंतीस में एक दिक्कत था, फिर जीवन रेखा बढ़िया, एक और दिक्कत आपके बयालीस वर्ष में थी, तैंतालीस में तरक्की, फिर हल्की हल्की राहु रेखा है जो कि निरंतर आपके पचास वर्ष की आयु तक चल रही है। पचास वर्ष के बाद जीवन रेखा बहुत बेहतर है, कुछ ट्रायंगल्स हैं जो नेगेटिविटी को दूर कर रहे हैं, कुछ बल्क में पैसे आने की स्थिति को बता रहे हैं जो कि लगभग आपके साठ वर्ष की आयु से स्टार्ट है और डेफिनेटली ये सत्तर तक चलेगी। इसके बाद भी जीवन रेखा अच्छा है, लग्जरिया, ये आपका ज़बरदस्त ये मंगल रेखा जो कि जातक को जीवन रेखा का फल प्रदान करता है, और जीवन रेखा के बल हेतु, जीवन रेखा के कार्य हेतु ये मंगल रेखा भी बड़ी सार्थक होती है।
लग्जूरियस लाइफ के पूरे योग बने हैं, वो तो रहेगा। शुक्र पर ये खड़ी लाइन्स है, मनी मैनेजमेंट प्रबल है। थोड़े बहुत टेंशन के लाइन है, इंसान थोड़ा टेंशन ज़रूर महसूस करते हैं इस केस में। बाकी शुक्र प्रबल है, कंफर्टेबल लाइफ रहेगी। यहाँ पर अगर देखा जाए तो मंगल पर ये लाइन्स इंडिकेट कर रही है, थोड़ा टेंशन लेते हैं यहाँ, टेंशन ना लिया करें आप। शुक्र मंगल प्रबल है तो कंफर्टेबल लाइफ रहेगी, कंफर्टेबिलिटी के साथ अपने जीवन को ऐसे व्यक्ति ज़रूर बिताते, इस बात में कोई संदेह नहीं है। तो यहाँ पर से ये थी इनकी पॉजिटिविटी। नेगेटिविटी की अगर मैं बात कर लूँ तो वो तो डेफिनेटली है, बुद्ध रेखा थोड़ी और सार्थक होती तो फिर इसके अलग परिणाम आपको देखने को मिलते। अगर आपका बृहस्पति थोड़ा और प्रबल होता तो उस खास तरक्की आप जीवन पर महसूस करते। तो बृहस्पति भी कोई खास प्रबलता के साथ नहीं है तो ये एक नेगेटिविटी ज़रूर होती है। अगर मैं आगे देख लूँ तो थंब अच्छा है, स्ट्रांग तर्क शक्ति है, चीज़ों को समझने की बड़ी अच्छी क्षमता, बड़ी अच्छी कैपेबिलिटी है। डिज़ायर्स के अच्छे लाइन है तो बड़े महत्वाकांक्षी है, समझदारी के लूप काफ़ी अच्छी है, समझदार प्रवृत्ति के हैं। बुद्ध पे खड़ी रेखा है, दिमाग बहुत तेज है, नो डाउट। ये टिंड करे अच्छी धार्मिक आस्था है। सैटर्न फिंगर लंबी है तो काफ़ी मेहनती है। सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुद्ध फिंगर फ़र्स्ट वन इंच के ऊपर है तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी बहुत प्रबल है। फिंगर लंबे खड़े हैं तो अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छा स्ट्रेंथ डेफिनेटली होता है। अगर मैं आगे देखूँ तो परोपकारी रेखा है, सबके लिए करना चाहते हैं। यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा स्ट्रगल को महसूस करते हैं प्रारंभिक समय से ही। धोखे भी जीवन पर मिल सकते हैं, संभल के रहिएगा। बाद बाकी माइंड रेखा बड़ी अच्छी है, दिमाग के बहुत तेज़ है, एक तेज़ दिमाग के साथ जीवन पर आगे बढ़ने के लिए प्रयासरत है और प्रयास करके जीवन पर आगे भी बढ़ जाते हैं। हृदय रेखा भी काफ़ी अच्छी है, स्ट्रांग हृदय के मालिक है। अब बैलेंस अच्छा है, दिमाग के बहुत तंदुरुस्त है, नो डाउट। यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती। जीवन के अंतिम समय तक भाग्य रेखा है तो भाग्य का पूरा साथ और पूरा विकास तो मिलेगा। भाग्य रेखा में कोई कमी नहीं है, भाग्यशाली होते हैं ऐसे व्यक्ति। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है तो बहुत समझदार है। एक गजब की सूर्य रेखा है, यहाँ से भी दिख रही है मुझे एक बेहतरीन ट्रायंगल। तो इसका बेनिफिट आपको फोर्टी ईयर्स के बाद मिलेगा। इसका बेनिफिट जातक को फोर्टी ईयर्स के बाद देखने को जरूर मिलता है, क्योंकि सूर्य रेखा कोई खास प्रबल नहीं है, जिस कारणवश कोई खास तरक्की आपने अभी तक महसूस नहीं की होगी। लेकिन हृदय रेखा से नीचे थी तो एक सरकारी नौकरी या फिर एक सोर्स ऑफ इनकम तो बनता है चालीस वर्ष के बाद मूल रूप से। भाग्य रेखा थोड़ी बहुत धूमिल ही दिखी मुझे, कुछ त्रिभुज दिखे लेकिन कोई बहुत सार्थकता के साथ नहीं दिखे, तो कोई सार्थकता जीवन में आ नहीं रही होगी। लेकिन नहीं कुछ छे तो कुछ अच्छा होता है, तो भाग्य रेखा थी तो एक बेनिफिट का बात जरूर था। ये आपका बुद्ध पे खड़ी रेखा है, दिमाग तेज है, सन मरकरी अच्छी है तो बुद्धि वेग से कार्य करते हैं। दोनों मंगल बढ़िया एनर्जेटिक है, पराक्रमी है, समर्पित है। जीवन पर आगे बढ़ने के लिए ऐसे व्यक्ति पराक्रमी होते हैं, समर्पित होते हैं और जीवन पर डेफिनेटली ऐसे व्यक्ति आगे जरूर बढ़ते हैं। फिर यहाँ देखा जाए तो एक गजब का चंद्रमा दिख रहा है। जीवन पर जब भी धन चाहिए आ जाएगा, धन को लेकर दिक्कत नहीं रहती। बुद्ध रेखा थोड़ी और सार्थक हो जाए तो फिर मजा ही मजा है। तो ये था इनके तले का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है लाइक कर दें, कमेंट कर, सब्सक्राइब कर दें। व्यक्तिगत रूप से वैसा इस तरह का दिखा के सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, हमारा व्हाट्सएप डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।